नमस्कार, आप देख रहे हैं नवभारत टाइम्स ऑनलाइन और मैं इस समय मौजूद हूं ghosi lok sabha क्षेत्र के विधानसभा मऊ में, जहां पर चुनावी चकल्लस जानने के लिए चाय की चुस्की के साथ यहां लोग राजनीतिक गलियारों में जो चर्चाएं हैं, हम विधानसभा ghosi के लिए, लोकसभा के लिए जानेंगे कि चाय के साथ यहां पर क्या माहौल है, ghosi का माहौल जानने की जानने का प्रयास करेंगे। हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है कुछ लोग, गणमान्य लोग हैं, आइए बताइए
जी बताइए।
माहौल है ghosi का,
माहौल बहुत एकदम धुआंधार चल रहा है इस समय। सरगर्मी जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है वैसे वैसे चुनाव की सरगर्मी बढ़ रही है।
चुनाव में कैसे क्या देख रहे हैं ghosi में क्या देख रहे
देखिए अभी तो आज जो है, कल नामांकन का अंतिम डेट था, आज चौंतीस प्रत्याशी में से कुल उनतीस प्रत्याशी रह गए, पांच लोगों का पर्चा खारिज हुआ है। मुख्य तीन पार्टियां चुनाव लड़ रही है, किसी को कमजोर नहीं कहा जा सकता। बहुजन समाज पार्टी भी बहुत कायदे से यहाँ चुनाव लड़ रही है। चौहान मतदाता चौहान मतदाता को वोट, चौहान प्रत्याशी को वोट दे रहे हैं। जो उनके वोटर हैं, बसपा के मूल कैडर के वोटर हैं, उनको वोट कर रहे हैं। samajwadi party का वोट samajwadi party पर चढ़ रहा है, भाजपा का वोट चढ़ने में थोड़ा दिक्कत कर रहा है क्योंकि निशान चढ़ी है, लेकिन फिर भी फिर भी जो जो वोटर जहां है अपना मन बनाया वहां चढ़ रहा है। अभी स्थिति बहुत पिक्चर क्लियर नहीं है। पिक्चर क्लियर जब बड़े बड़े राजनीतिक पार्टियों के बड़े बड़े जो नेता हैं जब आकर अपनी रैलियां करके चले जाएंगे तो आखिरी का दस दिन वो कत्ल की रात होगी और उसी में निर्णय हो जाएगा कि कौन चुनाव जीत रहा है, कौन चुनाव हार रहा है। अभी पिक्चर बहुत ज्यादा क्लियर नहीं कही जा सकती, लेकिन स्थितियां तो क्लियर है। जिसका जो वोटर है उसको झूम के वोट कर रहा है, इसमें नो डाउट।
हैं? चलिए, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार जुड़े हुए हैं किंकर सिंह, इनसे जानते हैं ghosi lok sabha का क्या माहौल।
देखिए, माहौल की अगर अभी बात करें तो सातवें चरण में चुनाव होना है ghosi का, और चौदह तारीख को जो है नामांकन खत्म हुआ है। अब नामांकन पत्रों की जांच हो रही है, इसके बाद सिंबल अलॉटमेंट होगा। तो माहौल तो अभी ये है कि भाई samajwadi party को भी कुछ लोग जिता रहे हैं, बीजेपी वाले कह रहे हैं कि बीजेपी जीत रही है। समीकरण तमाम अपने अपने हिसाब से अलग अलग पार्टियों वाले और पार्टियों के समर्थक वो बना रहे हैं। लेकिन अभी यह कह देना कि इंडिया गठबंधन का प्रत्याशी लीड कर रहा है या NDA का प्रत्याशी लीड कर रहा है, अभी आ, बहुत पहले प, पहले वाली बात हो जाएगी, क्योंकि अभी जो क्रूशियल स्टेज है वो अभी बाकी है और बीस तारीख से लेकर तीस तारीख तक खास तौर से हम मान रहे हैं, क्योंकि उन्नीस तक सिंबल अलॉटमेंट है, तो बीस से तीस का जो दस दिन का समय है वो बहुत क्रूशियल होता है। और चुनाव, आप तो पत्रकार हैं, हम भी पत्रकार हैं, जानते ही हैं कि चुनाव की स्थितियां जो समीकरण है होते हैं वो दिन प्रतिदिन बनते और बिगड़ते रहते हैं। इसलिए अभी बहुत स्थिति स्पष्ट नहीं है कि आ, क्या स्थिति होगी। अभी आने वाला समय दस दिन का है। अभी
फिर भी फिर भी लोग, जनता जो है पत्रकारों से ज्यादा उम्मीद रखती है कि क्या अभी माहौल, अब बहुत कम दिन रह गए हैं चुनाव को लेकर, तो क्या अभी असेसमेंट आप क्या कर रहे हैं?
देखिए, चुनाव का मतलब ये है कि जितने मुंह उतनी लोगों की बातें।
जिसके दिल में जिस जिस पार्टी के प्रति श्रद्धा है वो उस पार्टी की बात कर रहा है। लेकिन जब जनसभाएं होती हैं, बड़े नेता आते हैं, कैंपेनिंग शुरू होती है, जब एक चुनावी घमासान, चूंकि सातवें चरण का मामला है, अभी तो कुछ हुआ नहीं, अभी तो नामांकन में ही हुआ है, तो जो चुनावी घमासान है वो जब चुनावी घमासान शुरू होगा ghosi में और जब बड़े लीडर्स आएंगे और रैलियां होंगी, तो जो माहौल उस समय क्षण के सामने आएगा वो विशेष रूप से है। हालांकि लड़ाई कांटे की है, इंडिया और NDA के बीच लड़ाई होनी है और दोनों चीजें हैं, दोनों प्रत्याशी अपने।
मुकाबला ghosi में त्रिकोणी है या आमने सामने?
नहीं, त्रिकोणी बिल्कुल नहीं है, त्रिकोणी हम नहीं कह सकते हैं, क्योंकि जो बसपा के उम्मीदवार हैं वो लगातार एक बार रहे हैं यहाँ के सांसद, लेकिन उसके बाद लगातार कुर्सी को लेकर दल बदलते रह गए हैं और बहुत चल भी नहीं पा रहे, एज भी हो गई है। और हाँ, बसपा का जो बेस वोट है वो तो आप जानते हैं कि बसपा के जो वोटर हैं वो बसपा को वोट करते हैं, लेकिन अब एक बसपा के वोटर के भरोसे या चौहान है, जाति बिरादरी के नाम पे जरूर वोट पड़ता है। अब चौहानों का कितना वोट वो लेंगे वो उनके लिए प्लस रहेगा, लेकिन त्रिकोणी मुकाबला मेरे स्थिति में नहीं है, ये इंडिया और इंडिया के बीच ये चुनाव रहेगा।
चलिए, हमारे साथ एक और पत्रकार हैं हिमांशु शर्मा, उनसे राय लेते हैं क्या ghosi का माहौल।
जी देखिए, अभी तो घमासान दो ही लोगों को में चल रहा है, राजीव राय और अरविंद राजभर। क्योंकि अरविंद राजभर की दादी एक्सपायर हुई थी, अभी दस दिनों तक इलेक्शन कैंपेन से बाहर थे, लेकिन अब वो आ गए हैं, खूब अच्छे से प्रचार चल रहा है और इन ये दोनों ही लड़ेंगे। और जहां तक बसपा की बात की जाए, मुझे नहीं लगता बसपा बहुत, क्योंकि वो निवर्तमान सांसद रहे हैं दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे में, उनका कार्यकाल भी लोगों ने देखा है। तो यहाँ दो ही लोग लड़ेंगे, राजीव राय, अरविंद राजभर। अरविंद राजभर की तरफ से एक चीज डिमेरिट्स हो रही है, उनके पिताजी बहुत कल पत्रकारों से उन्होंने लड़ाइयाँ हो गई, कुछ लोगों को उल जुलूल बोल रहे हैं, थोड़ा इन चीज को बचना चाहिए। जो लोगों को लगता है कि जो भाजपा का कैडर होता है, जो क्राइटेरिया है बात करने का, जो सलीका होना चाहिए, वो नहीं है। ओम प्रकाश जी को थोड़ा इनसे बचना चाहिए, तो उनके लिए एक प्लस होगा। अभी रैलियां हैं, बड़ी बड़ी रैलियां होंगी, अब हो सकता है नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री आ जाए, अमित शाह जी आए, उसके बाद ये समीकरण और निखर के आएगा। लोगों के अंदर ये है कि इस बार चुनाव में मतदान करना है और ये निष्पक्ष रूप से मतदान होगा।
चलिए, अभिषेक जी से आप बात जानते हैं, अभिषेक जी पत्रकार हैं और अधिवक्ता भी हैं। अभिषेक जी, ghosi का क्या माहौल है?
देखिए, ghosi की हम बात करें तो आज ghosi में जिस तरह के चुनाव है, निश्चित तौर पर तीन प्रत्याशी जो बहुत ही कांटे की टक्कर है। बालकृष्ण चौहान जी यहाँ बहुजन समाज पार्टी से, राजीव जी जो है वो samajwadi party से, और अरविंद जी है और सुभाषपा से जो NDA गठबंधन से, तीनों लोगों में बहुत ही स्थिति कांटे का टक्कर है। हम लेकिन जो स्थितियां हैं वर्तमान समय में, अभी तक जो दो प्रत्याशी थे उनके वोटिंग परसेंटेज जो जिसका जितना चढ़ना था, राजीव जी का और बालकृष्ण जी का, उनका बेस वोट था जो उसी तरह का है। लेकिन जो ग्राफ बढ़ने वाला जो ग्राफ है वो आने वाला कल जो है अरविंद राजभर का होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे जितने बड़े नेता आ रहे हैं उससे बहुत ही परिदृश्य बदलेगा और आने वाला जो भी चुनावी अनुमान जो लगा बैठे हैं लोग लगा रहे हैं, सारे समीकरण ध्वस्त हो जाएंगे। और आने वाला कल जो है जब हमारे देश के प्रधानमंत्री जब आ रहे हैं, स्थितियाँ बिल्कुल बदल जाएंगी और यहाँ पे ghosi lok sabha क्षेत्र में एक बड़ा परिणाम देखने को मिलेगा जो निश्चित तौर पर एक नया परिणाम लेकर आएगा। सुभाषपा के प्रत्याशी अरविंद जी इससे मजबूत होते दिखेंगे।
अभी तक तो कमल यहाँ एक ही बार खिला है।
दो हज़ार चौदह में खिला, दो हज़ार पंद्रह में जब सपा और बसपा का गठबंधन था तो यहाँ पे हरिनारायण राजभर जी जो पूर्व सांसद थे दोबारा टिकट लेके आए थे। बहुत सारा विरोध था, बहुत सारे विरोध थे, यहाँ यहाँ तक कि भारतीय जनता पार्टी के कई सारे जो बड़े नेता थे उन लोग भी विरोध पे उतर गए थे, उनका पुतला फूके थे, कई जगह उनका विरोध किए। उसके बाद भी सपा बसपा जैसी दो मजबूत संगठन जब एक साथ मिलकर लड़े, उसके बाद हरिनारायण जी यहाँ से करीब एक सवा लाख वोट अधिक पाए थे उन लोगों के चुनावी समीकरण से। यानी कि अगर वो दोनों लोग अलग लड़े होते तो फिर दोबारा भारतीय जनता पार्टी यहाँ वोट से दोबारा सांसद बने होते। वो आंकड़ा स्थिति बदल चुकी है और samajwadi party, बहुजन समाज पार्टी दोनों अलग लड़ रही हैं। ऐसे में कल का परिणाम दो हज़ार उन्नीस का जो परिणाम आया, सिर्फ उस परिणाम के अगर इर्द गिर्द में रहा वोट तो निश्चित तौर पर यहाँ पे NDA का आपको प्रत्याशी जो है संसद संसद भवन में जाते हुए दिखेगा। यदि हम उन्नीस के परिणामों में थोड़ा बहुत भी इर्द गिर्द होता है तो वो जो आंकड़े बता रहे हैं वो निश्चित तौर पर सपा बसपा अलग है। NDA का प्रत्याशी आज संयुक्त रूप से एक बड़े मोर्चे के साथ लड़ रहा है, परिणाम बिल्कुल उस NDA के पक्ष में आने वाला है।
चलिए, हमारे साथ कुछ युवा नेता भी जुड़े हुए हैं, उनसे बात करते हैं। रमन जी, क्या बात, क्या देख रहे हैं?
देखिए, माहौल तो भैया जनादेश स्पष्ट हो चुका है अभी से, और इस चुनाव को जनता लड़ रही है, जनता लड़ रही है। जैसे बहुत लोग समीकरण बता रहे हैं कि यह है वह है, हम भी गांव में घूम रहे हैं। इस चुनाव को जनता ने, और ये जो NDA की बात कर रहे हैं, मैं NDA के प्रत्याशी को, जो लोग NDA के प्रत्याशी से जानना चाहते हैं, NDA का प्रत्याशी तो कह रहे हैं कि हमको छड़ी पे केवल वोट देना है, कमल से नहीं मतलब है उसका। जिस, जिस दिन उनका पर्चा दाखिला था, एक झंडा भारतीय जनता पार्टी का आप दिखा दीजिए, एक झंडा, और गले में पट्टी भी भाजपा का नहीं लेके चल रहे हैं, क्योंकि अंदरवा जा रहे हैं तो डर लग रहा है, तो इसलिए छड़ी का केवल बस नाम। और जो यह लोग कह रहे हैं कि NDA का, अगर NDA गठबंधन का प्रत्याशी है, जैसे इंडिया गठबंधन का प्रत्याशी, अगर उनके गले में सपा की पट्टी है तो कांग्रेस की पट्टी है।
ये ये रमन जी, ये कोई मुद्दा नहीं हुआ, या ghosi का माहौल बताइए आप।
Ghosi नहीं
ये कोई विषय नहीं हुआ कि पट्टी कौन बांध के चल रहा है या छड़ी कौन दिखा रहा है। ये
नहीं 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 देखिए भैया, अगर अलायंस है तो कहीं ना कहीं बड़े दिमाग।
Ghosi की जनता क्या चाहती है, ghosi की जनता को क्या आप बता रहे हैं? ये पट्टी और बिल्ला से कोई मतलब नहीं है।
Ghosi की जनता यही चाहती है कि एक अच्छा सांसद जो सबसे बड़े पंचायत संसद में जाकर ghosi के सभी वर्गों की आवाज, चाहे बुनकर हो, चाहे किसान हो, चाहे युवा हो, छात्र हो, सबकी बात मजबूती से रख सके। और इसलिए इस बार, और देखिए एक जो समस्या है, जो यह राष्ट्रीय चुनाव है, यह लोकल म्युनिसिपालिटी का चुनाव नहीं है, इसमें महंगाई भी है, बेरोजगारी भी है, युवाओं की समस्या है। भारत के इतिहास में पहली बार नीट का एग्जाम पेपर लीक हुआ है। यूपी पुलिस की, यूपी पुलिस की भर्ती, कुछ हमारे साथी अभी चर्चा कर रहे थे, परीक्षा पे बात मत करिए। क्यों भाई, हम अपने बेटे को पढ़ा रहे हैं, सात हजार रुपया मैं अपने बेटे का फीस दे रहा हूँ, दोनों बेटा और बेटी का, तो क्यों पढ़ा रहा हूँ? नौकरी के लिए पढ़ा रहा हूँ ना, शिक्षा इसलिए दिलवा रहा हूँ कि उसको आगे चल के जॉब मिलना चाहिए। और आज यह सरकार उस पर बात नहीं करना चाहती है। तो इस बार तो जो जनता चुनाव लड़ रही है भैया, मैं कल गांव में तीन गांव का नाम बता दे रहा हूँ, स्पष्ट जाके वहां आप लोग पता करिएगा, ताजेपुर, परदहा और डुमरांव मैं बैठा था। यह जनता, हमने बताया कि इंडिया गठबंधन के लिए समर्थन मांगने आया हूँ, कहा कि बाबू जाइए, इस बार हम लोग वोट देंगे, पांच किलो राशन का भी सवाल नहीं है। आज हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे साहब ने कहा कि अगर राशन की बात है, कुछ लोग भ्रम फैला रहे हैं कि कांग्रेस इंडिया गठबंधन आएगी तो राशन बंद हो जाएगा, तो राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है कि हम दस किलो राशन देने का काम करेंगे। अगर राशन की बात है तो दस किलो देंगे। और जनता चुनाव लड़ रही है। ओम प्रकाश राजभर जी ने कल जिस तरीके से यूट्यूबर और पत्रकारों को जासूस बोला है और जिस तरीके से वहां बदतमीजियां हुई हैं, क्या यह मऊ का युवा यूट्यूबर पत्रकार और मऊ की जनता बर्दाश्त करेगी? हम लोग तो कभी नहीं बर्दाश्त करेंगे। और एक जून को एक जून को यह जनता समझा देगी। पद्मेश तिवारी के साथ अभद्रता होती है, पद्मेश तिवारी के साथ अभद्रता होती है।
मुद्दे से आप भटक रहे हैं। चलिए बताइए, आप भी युवा नेता हैं, बताइए क्या।
नहीं, मुद्दे से नहीं है, मुद्दा है।
ghosi हमेशा जो है जाति और धर्म से ऊपर उठ किया है और हम कांग्रेस पार्टी के नेता हैं। आपको पता होगा कि स्वर्गीय कल्पनाथ राय यहाँ के नेतृत्व करते थे। कांग्रेस पार्टी में सर्व समाज का वोट है, सर्व समाज का वोट। और मुझे ऐसा लगता है कि देश स्तर पर जो इस बार का चुनाव होने जा रहा है वह शिक्षा पर, रोजगार पर, महंगाई पर चुनाव होने जा रहा है। और इस बार लोग अपने अपने विकास के लिए, अपने नौकरी के लिए, अपने विकास के लिए लोग वोट करने जा रहे हैं। और यह बदलाव ghosi में भी दिख रहा है। मैं रायबरेली गया था, मैं अमेठी गया था, मैं बाराबंकी गया था, मैं सुल्तानपुर गया था, वहां मैं गांव का दौरा किया। इस बार मुझे यह देखने को मिला, दलित बस्ती में जाइए, दलित कह रहा है कि मैं संविधान पर वोट दूंगा। भीमराव अंबेडकर जो संविधान लिखे, वह हर बस्ती में एक सवाल आ रहा है कि अगर शिक्षा नहीं रहेगी तो मुझे नौकरी नहीं मिलेगी, अगर शिक्षा रहेगी तो नौकरी हम छीन लेंगे। इस सवाल पर लोग वोट करने जा रहे हैं। किसान अपने सवाल पर वोट करने जा रहा है, नौजवान अपने सवाल पर वोट करने जा रहा है। मुझे बदलाव दिख रहा है और ghosi नहीं, मुझे तो उत्तर प्रदेश की लगभग साठ सीटों पर मुझे गठबंधन जीतने जा रहा है और यह दिखाई दे रहा है, क्योंकि सर्व समाज का वोट पड़ने जा रहा है इस बार। सर्व समाज, दलित हो, मुस्लिम हो, यादव हो, भूमिहार हो, ब्राह्मण हो, सभी कास्ट के लोग इस बार वोट करने जा रहे हैं और ghosi भी इसी माहौल में है।
चलिए, कोई हमारे साथ एक और युवा नेता जुटे हैं, अब उन्हीं से कंक्लूजन करते हैं। चलिए बताइए, ghosi का क्या माहौल?
ghosi हम लोग चुनाव जीत रहे हैं, गठबंधन NDA जो है, और डॉक्टर अरविंद राजभर युवा चेहरा है, सब समाज का वोट मिल रहा है।
क्यों क्यों जीते?
जैसे इनको कह रहे हैं कि इंडिया गठबंधन, इंडी गठबंधन की बात करें, इंडी गठबंधन के पास है क्या? ना प्रधानमंत्री का कोई कैंडिडेट है, बाटूर जो बाटूर जोगी मठ उजार वाली स्थिति है। लड़ रहे हैं बिना सेनापति के। पूरा देश की जनता जान रही है कि बिना सेनापति का कोई लड़ाई लड़ी नहीं जा सकती। हमारा सेनापति माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, विश्वव्यापी वैश्विक नेता के रूप में जाने जा रहे हैं। उनके नेतृत्व में आज NDA जो है और भारतीय जनता पार्टी पुनः केंद्र में सरकार बनाने जा रही है। हमारा नारा चार सौ पार है तो चार सौ पार रहेगा।
कुल मिलाकर ए, कुल मिलाकर अब जो प्रतिक्रिया मिली है उससे ये साफ जाहिर हो रहा है, जो पत्रकारों ने प्रतिक्रिया दिया है, जो युवा नेताओं ने प्रतिक्रिया जताया है, उससे यह कि विकास के मुद्दे पर चुनाव हो रहा है, विकास के नाम पर यहाँ पर वोट पड़ेंगे। Ved Mishra, N B T online, Mau.